स्वागत है आप सभी का Fasotila Fantila में। I hope आपको मेरी पिछली वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम बनाएँगे पनीर वेज बिरयानी। जनरली हम मानते हैं कि बिरयानी नॉन वेज ही बहुत टेस्टी होती है, बट ऐसा नहीं है। एक बार आप ट्राई करें, पनीर वेज बिरयानी सभी को बहुत पसंद आएगी। टेस्टी के साथ हेल्दी है, बच्चों को बहुत ही अच्छी लगती है। आज मेरे यहाँ काफ़ी मेहमान आने वाले हैं, तो मैं यहाँ पर बासमती राइस बिरयानी के लिए ले रही हूँ वन के जी और इतने ही अमाउंट में मैं बाकी वेजिटेबल्स ले रही हूँ और साथ में मैंने लिया है हाफ़ के जी पनीर। आप अपने अनुसार इसे कम ज़्यादा बना सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि जितनी हम वेजिटेबल्स ले रहे हैं उतना ही राइस होगा। सबसे पहले बासमती राइस लेकर के इसे धो करके पानी में भिगोकर हम थर्टी मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। उसके बाद लेते हैं हम पुदीना। पुदीने की पत्ती तोड़ करके इसे धोकर अलग रख लेते हैं। पुदीने की पत्तियों को केवल धोना है, काटना नहीं है। अब लेते हैं पनीर। पनीर को बड़े-बड़े स्लाइस में काट लेते हैं हम। जितने भी यहाँ पर वेजिटेबल्स लेंगे वो भी हम बड़े-बड़े पीसेस में ही काटेंगे। अब लिया है मैंने ऑनियन। ऑनियन को इस प्रकार से चॉप कर लेते हैं और उसकी लेयर को निकालने के लिए फिंगर की हेल्प लेते हैं और इस तरह निकाल लेते हैं क्योंकि हमें इसे डीप फ्राई करना है आगे। वेजिटेबल्स में हम ले रहे हैं कैबेज, इसे ही बड़े-बड़े पीस में काट लेते हैं। सारे वेजिटेबल्स बड़े पीस में इसलिए काट रहे हैं कि अगर हम इनके छोटे पीस कर देते हैं तो जब बिरयानी में दम देते हैं तो ये वहाँ पर हलवा बन जाते हैं और ना ही इनका टेस्ट आता है और ना ही बिरयानी में ये खिले-खिले दिखाई देते हैं। तो अब ले रहे हैं गाजर। गाजर को भी बड़े-बड़े पीस में ही काट रहे हैं। यहाँ तीन से चार गाजर लिए मैंने और एक बर्तन में हम इन्हें काट कर रख के और डालते हैं एक कटोरी मटर। और अब करना है मैरिनेट। मैरिनेट करने के लिए लिया है दही। दही के ऊपर हम डाल रहे हैं कुछ मसाले, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया, साया जीरा, साथ में हम डाल रहे हैं थोड़ा सा ऑयल और अब डाल रहे हैं हम इसमें आधा नींबू का रस प्लस शाही बिरयानी मसाला, यहाँ एवरेस्ट का लिया है, और फिर नमक, पुदीने की पत्तियाँ और अब इसे हम मिक्स करके ढक के अलग रख देते हैं ट्वेंटी मिनट के लिए। कढ़ाई में तेल चढ़ाते हैं गैस पे और अब हम उसमें डाल रहे हैं एक चम्मच घी। कढ़ाई गर्म हो गई, इसमें फ्राई करेंगे ऑनियन। ब्राउन होने तक फ्राई करना है। डीप फ्राई करके एक पेपर में अलग कर लेते हैं ताकि इनका ऑयल निकल जाए। और अब इसकी थोड़ी सी मात्रा ऑनियन की हम मैरिनेट वाली जो हमारी वेजिटेबल्स थी उसमें थोड़ा सा मिक्स करके फिर से इसे हम ढक के रख देते हैं।
चलिए अब हम एक बर्तन में लेते हैं पानी और उसमें डालते हैं ज़्यादा सा नमक, जिसमें हमें बासमती राइस बॉईल करने हैं। अब ले रहे हैं गरम मसाले, खड़े गरम मसाले यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। इस तरह से देखिए फूल, तेज़पत्ता, लाइकेन, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची और छोटी इलायची, साय जीरा। एक कपड़े पे पोटली बनाते हैं और इस पानी में डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा मसालों का फ्लेवर आता है राइस में और इसे ढककर हम हाई फ्लेम पे ही पकाने देते हैं। अब दूसरी तरफ़ जो हमने ऑयल लिया फ्राई करने के लिए, बाकी ऑयल एक कटोरी में निकाल लेते हैं और थोड़े ऑयल में मैरिनेट की हुई सारी वेजिटेबल्स इसमें डाल देते हैं और इसे पकाते हैं। एक तरफ़ हमारी वेजिटेबल्स पक रही है, दूसरी तरफ़ पानी बॉईल हो गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने भिगो कर रखे थे राइस छान के, और इस तरह से हमारे दोनों काम एक साथ होते जाते हैं। ये हमारा राइस पकता जा रहा है यहाँ पर और मसालों का फ्लेवर पोटली से निकल के आ रहा है। इधर राइस को ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो ये टूटने लगते हैं। इस तरह हम दबाकर देखेंगे, राइस को थ्री फोर्थ ही पकाना है। अब वेजिटेबल्स में डालते हैं केसर। केसर से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, कलर भी बहुत अच्छा आता है हमारी बिरयानी का। अब राइस हमारा इधर पक चुका है और गोभी भी हम देख लेते हैं, ये भी हमें थ्री फोर्थ ही पकानी है, पूरी नहीं पकानी है। अब राइस पकने के बाद में इसके ऊपर हम लगाते हैं एक कपड़ा और कपड़े को बाँध करके इस प्रकार से हम इसका सारा पानी निकाल देते हैं। यहाँ ज़्यादा राइस है तो मैंने अपनी पुरानी मेथड यूज़ की है, जब हम चूल्हे में पसा के चावल बनाते थे, इस तरह से पूरा पानी निकल जाता है। अगर कम मात्रा में आप राइस ले रहे हैं तो आप छन्नी से छान कर भी इसके पानी को अलग कर सकते हैं। यह हमारा राइस भी थ्री फोर्थ पक चुका है, सेवेंटी फाइव परसेंट, और वेजिटेबल्स भी सेवेंटी फाइव पक चुकी हैं। अब हमें देना है दम, तो इसके लिए हम तैयार करेंगे पहले केसर वाला दूध। इसके लिए हम सबसे पहले चिलीज़ को इस तरह से ग्रीन चिली को हाफ हाफ कट कर लेते हैं। अब गैस पे एक पैन चढ़ाकर उसमें हम केसर डालते हैं। केसर को एक से दो सेकेंड बाद हम इसमें डाल देंगे पैन में ग्रीन चिलीज़। ग्रीन चिली डालने के बाद में जो हमारा ऑनियन का ऑयल बचा था वो डालेंगे एक चम्मच और एक मिनट इसे इस तरह से फ्राई करने देंगे। और अब हमें डालना है इसमें दूध। तो यहाँ पर दो कप दूध डाला है। दूध, दो कप दूध इसमें ऐड करते हैं। इसमें देखिए केसर वाला दूध हमारा रेडी होने वाला है। केसर का फ्लेवर धीरे धीरे आने लगा है इसमें। अब इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा गुलाब जल।
गुलाब जल से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा बिरयानी का। और डालना है साथ में एक ढक्कन हम केवड़ा एसेंस का लेते हैं, या कहें कि एक स्पून ही हमें इसमें केवड़ा एसेंस डालना है। केवड़ा एसेंस डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड करते हैं और इसे बॉईल होने देते हैं। ये हमारा रेडी हो गया है। अब एक हम बड़े पतीले में, जिसमें कि हमें दम देना है, उसमें हम सबसे नीचे डालते हैं वेजिटेबल्स। तो जितनी वेजिटेबल्स थी उनका हम हाफ पार्ट ही डालते हैं और हाफ हम कढ़ाई में रहने देते हैं। अब उसके ऊपर जो हम लेयर बना रहे हैं वो बना रहे हैं राइस की। तो जितना राइस था हमारा उसकी एक लेयर हाफ पार्ट की हम यहाँ पर बनाते हैं। इस तरह वेजिटेबल्स के चारों ओर हम इसको फैला देते हैं राइस को। देखिए एकदम बराबर राइस फैला दिया है हमने। और अब देखिए आधा भाग हम पतीले में छोड़ देंगे और आधा जो राइस है उसको हम इस प्रकार फैला देते हैं। अब हमें इसमें ऐड करना है केसर वाला दूध। तो चम्मच की हेल्प से लेकर के इसके चारों तरफ हम केसर वाला दूध इस प्रकार फैला देते हैं। यहाँ पर भी हम हाफ ही डालेंगे और हाफ को हम अपने पैन में उसी प्रकार रहने देंगे। अब क्योंकि हमें अभी इसकी एक और लेयर बनानी है। इसके बाद हमने डीप फ्राई की थी ऑनियन, तो हम इसमें डाल रहे हैं ऑनियन। ऊपर हमने डाला है इसमें मिंट, गुलाब जल, शाही बिरयानी मसाला और अब हम ऑयल डाल रहे हैं थोड़ा सा, जो कटोरी में निकाल कर रखा था हमने उसे ऐड कर दिया है इसमें। अब बनानी है सेकेंड लेयर। तो वेजिटेबल्स जो हमने कढ़ाई में बचा कर रखी थी वो भी इसमें ऐड कर देते हैं और फैलाने के बाद हम बचा हुआ राइस इसके चारों तरफ डालकर लेयर बनाएंगे। और अब बचा हुआ हमारा केसर वाला मिल्क भी इसके ऊपर फैला देते हैं। डाला हमने गुलाब जल, शाही बिरयानी मसाला और हमारे ऑनियन जो रखी हुई थी, ऑयल। देखिए कितना बढ़िया दिखाई दे रहा है ये ऊपर से। और मिंट जो हमने पत्ती पत्ती तोड़ करके रखा था। तो इस तरह से हम इसे पूरे में फैला देते हैं और अब हमें इसे देना है दम।
तो दम देने के लिए अब हम इसे गैस पे चढ़ाएँगे। तो अगर आपका बर्तन पतले पेंदे का है तो पहले गैस पे तवा रखें और उसके बाद इसे रखें। ये मोटा है इसलिए मैंने डायरेक्ट चढ़ाया। आटा गूँथ करके जिस तरह रोटी का गूँथते हैं उसके चारों ओर हम कॉर्नर में इस प्रकार से आटे को चिपका देते हैं ताकि अच्छे से जो सेवेंटी फाइव पका हुआ हमारा राइस था और वेजिटेबल्स दम देने के बाद हमारा बिरयानी में पूर्णतः पक जाता है। इसके ऊपर इस प्रकार ढक्कन रख देते हैं और थोड़ा सा प्रेशर दे के दबा देते हैं। और अब हम इसे 10 मिनट के लिए ही दम देते हैं सिम पे। 10 मिनट हम इसे इसी प्रकार पकने देंगे। 10 मिनट बाद गैस ऑफ़ करके हमने निकाला। देखें बिरयानी हमारी कैसी बनी है। वाव, क्या बढ़िया बिरयानी दिख रही है ऊपर से, और जैसी ये दिखाई दे रही उससे भी अच्छा आएगा इसका टेस्ट। तो ये हमारी तैयार हो गई है बिरयानी। आज मेरे मेहमान जो आने वाले हैं वो काफ़ी खुश होने वाले हैं और मुझे लगता है अगर आप घर में इसे बनाएंगे, ट्राई करेंगे तो आपके बच्चे और आपके मेहमान भी जो आएंगे वो भी खाएंगे, उन्हें भी बहुत मज़ा आने वाला है इस बिरयानी का। देखिए कितना बढ़िया केसर का कलर आया है और सारी वेजिटेबल्स भी इसमें उसी तरह से पीसेस दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।